हेलो स्टूडेंट, आइए इस वीडियो में हम डिस्कस करते हैं integration based on one type. देखिए बच्चों, जिस टॉपिक को हम डिस्कस कर रहे हैं वो इससे प्रीवियस टॉपिक से रिलेटेड है, इंटीग्रल्स बेस्ड ऑन, और वो टॉपिक है बच्चों Integration by parts. देखिए, integration of e to the power x f of x plus f dash of x और साथ में आ जाएगा dx। इस टाइप को ध्यान से समझ लीजिए जिसे हम यूज करने जा रहे हैं आने वाले न्यूमेरिकल्स में। एक्सपोनेंशियल फंक्शन अगर किसी भी फंक्शन के साथ मल्टीप्लाइड होता है और वो फंक्शन ऐड होता है उसी के डेरिवेटिव के साथ, तो डायरेक्टली आप उसका आंसर लिख सकते हो e to the power x into function और प्लस आ जाएगा बच्चों सी। ध्यान रखिएगा, ब्रैकेट में फर्स्ट टर्म फंक्शन होना चाहिए और उसके बाजू वाला फंक्शन होना चाहिए उसी का डेरिवेटिव, तभी जाके आप इसे वहां इंप्लीमेंट कर पाएंगे, अदरवाइज ये फॉर्मूला वहां इंप्लीमेंट नहीं होगा। और फर्स्ट न्यूमेरिकल आपको ये एक्सप्लेन कर देगा कि उसे हमें यूज कैसे करना है। तो देखिए बच्चों, यहां e to the power x आ रहा है, ब्रैकेट में हम लिख रहे हैं फर्स्ट टर्म को साइन एक्स और सेकेंड टर्म को कॉस एक्स, और साथ में यहां आ जाएगा बच्चों dx। ध्यान से देखिए, e to the power x होना ही चाहिए ब्रैकेट के बाहर और वो टर्म है भी वहां। साइन एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है बच्चों, होता है कॉस एक्स। इसका मतलब ये यहाँ हमारा फंक्शन है और ये उसका है डेरिवेटिव। तो आप ऐसे न्यूमेरिकल के आंसर को डायरेक्टली लिख पाओगे इस फॉर्मूला के यूज से, e to the power x into function और प्लस आ जाएगा बच्चों सी, और ये है इस न्यूमेरिकल का फाइनल आंसर। बट आपको इतना सिंपल न्यूमेरिकल तो नहीं देने वाले, तो ऐसे समय पर हमें न्यूमेरिकल पूछा कैसे जाता है, क्या ट्रिक यूज होगी या उन्हें क्वेश्चन का फॉर्म ऐसा कौन सा देना पड़ेगा जिससे हम इस फॉर्म को वहां इंप्लीमेंट कर पाएंगे। तो एक न्यूमेरिकल डिस्कस करते हैं उसी टाइप का। देखिए बच्चों, यहां हम लिख लेते हैं sine of log x plus cos of log x. अगर आप नोट करें तो कहीं पर भी जो फॉर्म हम लोगों ने अभी डिस्कस किया है वो इंप्लीमेंट होते नहीं दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि e to the power x का टर्म ही नहीं है पूरे एक्सप्रेशन में। तो यहां आप लोगों को ध्यान देना है आपके एक कीवर्ड के तरफ। हमने क्या रीड किया इसे, साइन ऑफ लॉग एक्स, इसे बोला है कॉस ऑफ लॉग एक्स, तो इसका मतलब है ऑफ ये कीवर्ड है, तो हम पुट करेंगे लॉग एक्स की वैल्यू टी बच्चों, जिससे एक्स की वैल्यू जनरेट होगी e to the power t, और आप dx इवेल्युएट करेंगे जो आएगा बच्चों e to the power t dt। अब अगर आप इस रिप्लेसमेंट को इस न्यूमेरिकल में यूज करते हैं तो देखिए न्यूमेरिकल का फॉर्म क्या आएगा, capital I is equal to integration of first term हो जाएगी बच्चों साइन टी, then आ जाएगा प्लस कॉस टी, dx की वैल्यू आएगी e to the power t d t. और आप न्यूमेरिकल को ध्यान से देखें, ये वाला सेम न्यूमेरिकल यहाँ पर है जिसका आंसर हम लोगों ने ये लिखा है। तो आप इसे अब प्रॉपर ऑर्डर में लिख लीजिए, यानी जो फॉर्मूला हम यूज कर रहे हैं, जो इंटीग्रल के बेस्ड हम न्यूमेरिकल डिस्कस कर रहे हैं, उसके फॉर्म में उसे हमेशा रिप्रेजेंट कर लीजिए। तो यहाँ देखिए एक्सपोनेंशियल फंक्शन होना चाहिए, एक्सप्रेशन में है साइन टी का डेरिवेटिव है बच्चों कॉस टी, हमेशा ध्यान रखिएगा फंक्शन पहले होना चाहिए, उसी के बाद आप उसका डेरिवेटिव रखें। तो ऐसे इंटीग्रल का आंसर क्या आता है बच्चों, e to the power t into function, तो साइन टी आ जाएगा प्लस आ जाएगा c, but numerical in terms of x हमें दिया गया था, तो अब e to the power t की जगह हमें एक्स लिखना पड़ेगा और साइन के अंदर जो टी है उसके जगह लिखना पड़ेगा लॉग एक्स और प्लस आ जाएगा बच्चों सी। तो ये है इस न्यूमेरिकल का फाइनल आंसर। और इस तरह हम ये जो इंटीग्रल बेस्ड ऑन टॉपिक शुरू किए हैं उसे किसी भी न्यूमेरिकल में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। ध्यान रखिए सिचुएशन और भी वियर्ड आ सकती है आप लोगों के आगे, बट आपको रेडी रहना पड़ेगा। तो चलिए थर्ड न्यूमेरिकल डिस्कस करते हैं। So let capital I is equals to integration of, ध्यान दीजिएगा बच्चों अच्छे से, न्यूमेरिकल है e to the power x in the bracket cosec x into one minus cot x और साथ में आ जाएगा बच्चों dx। अब काफी डिफिकल्ट न्यूमेरिकल हमें दिखता है एक ही बार में, बट अगर आप प्रॉपरली इसे सोचे तो कोसेक एक्स इस ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाइड है, तो ब्रैकेट मल्टीप्लीकेशन कीजिए, क्या आएगा देखिए, cosec x minus cosec x into cot x और साथ में आ जाएगा यहां पर dx। और अगर आप सोचे अच्छे से तो कोसेक एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है बच्चों, minus cosec x into cot x, यानी सिचुएशन सेम है, ये हमारा फंक्शन है और ये है उस फंक्शन का डेरिवेटिव और बाहर में e to the power x multiplied है। तो लास्ट स्टेप पर हम सभी ने क्या लिखना चाहिए, e to the power x के साथ कोसेक एक्स, और यही रहेगा इस न्यूमेरिकल का फाइनल आंसर। तो कभी-कभी हमें जैसे सेकेंड न्यूमेरिकल ने और थर्ड न्यूमेरिकल ने समझाया है कि फॉर्म डायरेक्टली आपको गिवन दिया हुआ नहीं रहेगा, उस फॉर्म में आपको न्यूमेरिकल कन्वर्ट करना पड़ेगा, जिसे आप आसानी से कर सकते हो। बस आपको डेरिवेटिव के बारे में प्रॉपर नॉलेज होना जरूरी है। तो लास्ट स्टेप है उस न्यूमेरिकल की e to the power x into हम लिखेंगे बच्चों कोसेक एक्स और प्लस आ जाएगा सी। तो ये है बच्चों थर्ड न्यूमेरिकल का फाइनल आंसर, जो काफी सिंपल था हमारे लिए। अब हम सॉल्व करने जा रहे हैं fourth numerical. Let capital I is equals to integration of e to the power x in the bracket x plus two upon x plus three का होल स्क्वायर। अब कैसे सॉल्व करेंगे इस टाइप के न्यूमेरिकल को, तो आपको कुछ याद दिला देते हैं कि जब कभी भी हमें रैशनल फ्रैक्शन मिलता है तो वो दो ही टाइप में होता है। एक तो दोनों एक्स का पावर सेम होता है ऊपर नीचे, या तो ऊपर वाला न्यूमरेटर का पावर बड़ा होगा डिनोमिनेटर से। तो यहाँ आप एक्स के पावर अगर ऑब्जर्व करें तो वो सेम है, कोएफिशिएंट भी सेम है। तो हम यहाँ express numerator in terms of denominator वाला स्टेप अप्लाई कर सकते हैं, बट उसे मेंशन मत कीजिएगा। तो हम न्यूमरेटर में लिखेंगे x plus three plus two minus three. हमने यहाँ थ्री को न्यूमरेटर में ऐड एंड सब्ट्रैक्ट किया है बच्चों। अब आगे बढ़ते हो तो क्या आएगा देखिए, integration of e to the power x in the bracket, यहां हम लिखेंगे बच्चों x प्लस थ्री, डिनोमिनेटर का सेपरेशन यूज करेंगे तो x plus three upon x plus three का whole square, two minus three minus one आ जाएगा बच्चों, अपॉन आ जाएगा एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर। या आप यहां प्लस और यहां माइनस लेकर भी चल सकते हो, ये ज्यादा बेहतर होगा। तो ये टर्म इस स्क्वायर के साथ कैंसिल हो गई बच्चों। Integration of e to the power x in the bracket one upon क्या बचेगा एक्स प्लस थ्री, देन आएगा plus minus one upon x plus three का होल स्क्वायर। और यहां ध्यान दीजिएगा एक पॉइंट की तरफ, ये वन बाय एक्स है और वन बाय एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है बच्चों, minus one by x square. तो आप देख रहे हो कि प्रॉपरली इस फंक्शन का डेरिवेटिव यहां पर प्रेजेंट है। तो अब हम उस रूल का यूज करते हुए यहां लिखेंगे e to the power x into one upon x plus three और यहां आ जाएगा बच्चों प्लस सी। तो इस तरह आप इस टाइप को यूज कर सकते हो किसी भी न्यूमेरिकल में जहां आपको लगता है कि ये उस फॉर्म में कन्वर्ट हो सकता है जो फॉर्म अभी हम डिस्कस कर रहे हैं। इसमें एक और न्यूमेरिकल है बच्चों जो आप लोगों ने समझना चाहिए, वो है fifth. Let capital I is equal to integration of e to the power x into x upon one minus x का होल स्क्वायर। सिमिलर है ये न्यूमेरिकल और ये न्यूमेरिकल सिमिलर है, बट कहीं ना कहीं स्टेप इंपॉर्टेंट है, इसीलिए ये न्यूमेरिकल आप लोगों को सॉल्व करा के दिखा रहे हैं ताकि आप ऐसे टाइप के न्यूमेरिकल को देख के डर ना जाए या आपको परेशानी ना हो उसे सॉल्व करने में। तो चलिए देखते हैं फिर से x का पावर और कोएफिशिएंट सेम है तो हम आसानी से यहाँ काम कर सकते हैं। E to the power x in the bracket हम प्लस वन करेंगे, माइनस वन करेंगे और आखिरी में प्लस एक्स लिखेंगे। एडजस्टमेंट देखिए बच्चों, प्रीवियस न्यूमेरिकल में भी सेम स्टेप की थी बट वहां की एडजस्टमेंट अलग थी यहां से और अब अलग है। तो आप हमेशा ध्यान रखिएगा कि एडजस्टमेंट इतनी क्लियर हो जो हम कर रहे हैं जिसका शुरू से ही हम लोग प्रॉपर प्रेजेंटेशन देते हुए चले। तो यहां e to the power x आ जाएगा, यहां वन माइनस साइन कॉमन निकालेंगे तो वन माइनस एक्स की टर्म जनरेट हो जाएगी न्यूमरेटर में, इसलिए हम लोगों ने एक्स को आखिरी लिखा था बच्चों। अब डिनोमिनेटर का सेपरेशन है वो यूज कीजिए तो वन अपॉन आ जाएगा बच्चों वन माइनस एक्स का whole square, then minus one minus x upon आएगा बच्चों वन माइनस एक्स का होल स्क्वायर, साथ में आएगा डी एक्स। ये term with this square get cancel. E to the power x के इस ब्रैकेट में जो फर्स्ट टर्म है वो आ रही है बच्चों one upon one minus x का होल स्क्वायर। और आप देखिए यहां हमारे पास one upon one minus x की टर्म रिमेन्स है। अगर आप प्रॉपरली ऑब्जर्व करें तो इस टर्म का डेरिवेटिव ये नहीं है, इस टर्म का डेरिवेटिव ये है। तो इसे अगर आप, आप देख सकते हो कि फंक्शन हमेशा पहला होना चाहिए और बाद में होना चाहिए क्या, उसका डेरिवेटिव। अगर वो लाना चाहते हो तो इस ब्रैकेट से माइनस साइन कॉमन निकालो तो यहां आ जाएगा e to the power x in the bracket one upon one minus x minus plus of minus ले लेते हैं, वन माइनस एक्स स्क्वायर और साथ में क्या आएगा बच्चों? डी एक्स। बट यहाँ कुछ तो ऐसा टर्म है जो मिसिंग है अभी भी, और वो क्या है ध्यान से सुनिएगा। देखिए ये one upon one minus x है जिसका पावर क्या है बच्चों? वन, और इसका अगर डेरिवेटिव यहां लाते हो तो minus one upon one minus इसका क्या आएगा? होल स्क्वायर। तो यहाँ एक माइनस का डिफरेंस जनरेट हो रहा है, क्योंकि इस ब्रैकेट को अगर हम डिफरेंशिएट करते हैं तो यहाँ एक और इंटू माइनस वन आना चाहिए जो मिसिंग है कहीं ना कहीं। इसका मतलब आप इस न्यूमेरिकल में जो कंसेप्ट अभी हम यूज कर रहे थे वो इंप्लीमेंट नहीं कर सकते। तो ऐसे भी ब्लॉकिंग लगती है किसी किसी न्यूमेरिकल में, तो ध्यान दीजिएगा। आपको ये समझा दे कि इस न्यूमेरिकल का आंसर हम ऐसे तरीके से नहीं बना सकते, यही बताने के लिए आपके आगे ये न्यूमेरिकल को रखा गया था। तो ध्यान रखिएगा कि टर्म सिमिलर दिख रही है इसलिए फॉर्मूला जरूरी नहीं है कि वहां इंप्लीमेंट होगा ही। कुछ अलग फॉर्म्स भी होते हैं जिन्हें हम यूज करके यानी इंप्लीमेंट करते हैं न्यूमेरिकल में और फिर ही आंसर लाते हैं। अगर आप इस न्यूमेरिकल को सॉल्व करना चाहते हो तो आपको ट्रिक बता दें, क्योंकि ये तो ऐसे सॉल्व होगा नहीं किसी भी हालत में, और इसको सॉल्व करने के लिए कोई दूसरा हमारे पास पैटर्न भी नहीं है। आपको प्रॉपरली एक बार फिर समझा दे कि इस टर्म का डेरिवेटिव अगर आप करते हो तो वो minus one upon bracket square into derivative of bracket आएगा, जो कि माइनस वन यहाँ एक्स्ट्रा होना चाहिए। बट आप देख रहे हो कि ये यहाँ नहीं है, ये हमने ऐसे लिखा था, ध्यान रखिएगा। तो अगर आप इस टाइप के न्यूमेरिकल को सॉल्व करना चाहते हो तो सबसे पहली ही स्टेप पर आपने उसे रिप्रेजेंट करना चाहिए। Integration of e to the power x into x upon denominator में जो ये वन माइनस एक्स स्क्वायर है इसे आपने लिखना चाहिए बच्चों एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर। और सवाल अगर मन में ये हो कि क्या हम ऐसा लिख सकते हैं, तो जवाब है बच्चों हाँ बिल्कुल आप ऐसा लिख सकते हो, क्योंकि ए माइनस बी का होल स्क्वायर ओपन कीजिए या बी माइनस ए का होल स्क्वायर, आता आंसर हमेशा सेम है बच्चों। और वैसे भी स्क्वायर में निगेटिव का फर्क कभी जनरेट नहीं होता है। तो अगर अब आप इस न्यूमेरिकल को सॉल्व करते हो सेम प्रोसेस से तो आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी, आराम से आपको फाइनल आंसर मिल जाएगा। तो इसी तरह आप इस टॉपिक को प्रॉपरली पढ़ाई करें बच्चों, इसके डिपेंडेंट न्यूमेरिकल ज्यादा से ज्यादा सॉल्व करें, और बहुत ही रेयरली यूज होने वाला कंसेप्ट है, बट अगर एग्जाम में पूछा जाए तो हमें परेशानी ना हो, इसके बारे में ध्यान रखिएगा। Thank you students.